Thekapilsharmashow में पहुंचे रवि किशन। आप सभी जानते हैं THEKAPILSHARMASHOW कितना अपडेटेड रहता है। कोई भी कंट्रोवर्सी चल रही हो, इन्हें सब पता है। आपको ये भी बता दें कि यहाँ रवि किशन पहुंचे अपनी फिल्म का प्रमोशन करने और यहीं पर भोजपुरी से जुड़े कई सवाल किए गए, लेकिन एक विवादित सवाल भी किया गया। यहाँ पर रवि किशन से ये पूछा गया कि पवन और खेसारी इतना लड़ते क्यों हैं? उस पर रवि किशन ने कहा, ये तो उन दोनों का प्यार है, ये लड़ाई थोड़े ही है। रवि किशन मौके की नज़ाकत को समझे और मौके की नज़ाकत को समझते हुए रवि किशन ने भी इसे मजाकिया अंदाज में ही जवाब दिया और फैंस हंस पड़े। वैसे आपको ये बता दें कि अभी हाल ही में दिनेश लाल यादव निरहुआ का भी एक इंटरव्यू और काजल राघवानी का भी एक इंटरव्यू काफ़ी वायरल हो रहा है। इनकी लड़ाई को इनके प्यार का नाम दिया जा रहा है। जी हाँ, लोग ये कह रहे हैं कि ये दोनों लड़ते भले ही हैं एक दूसरे से, लेकिन प्यार भी बहुत करते हैं। लेकिन रवि किशन ने THEKapilsharmashow में जिस तरह से समा बांधा वो काबिले तारीफ था। रवि किशन अपने डांसिंग के लिए भी जाने जाते हैं, अपनी एक्टिंग स्किल के लिए भी जाने जाते हैं। साथ ही वो इतने एनर्जेटिक रहते हैं कि पूरा अटेंशन वो ग्रैब कर लेते हैं जहां वो रहते हैं। तो ठीक उसी तरह उन्होंने किया। रवि किशन यहां पहुंचे ज़रूर, लेकिन सारा अटेंशन उन्होंने ग्रैब कर लिया और लोग यानी कि कपिल शर्मा शो के जितने भी कलाकार हैं उन्हीं के इर्द गिर्द नाचते नजर आए। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।